हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे diwalispecial sooji नारियल के लड्डू। बहुत कम इंग्रेडिएंट के साथ ये झटपट बन जाता है और खाने में काफ़ी स्वादिष्ट होता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए एक पैन को गैस पे गर्म होने के लिए रख देंगे। उसमें दो टेबलस्पून घी डाल देंगे। आज की इस लड्डू की रेसिपी में मैंने घी का यूज़ बहुत कम किया है। सबसे पहले घी में एक टेबलस्पून कटे हुए बादाम और एक टेबलस्पून कटे हुए काजू डाल देंगे। काजू और बादाम को लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। काजू और बादाम अब फ्राई हो गए हैं, अब इनको तेल में से निकाल लेंगे। अब एक टेबलस्पून किशमिश को भी घी में फ्राई कर लेंगे। किशमिश बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है, इसलिए ध्यान रखें, नहीं तो किशमिश जल जाएगी। बस किशमिश को भी घी में से निकाल लेंगे। अब बचे हुए घी में एक कप sooji डाल देंगे। sooji को लो मीडियम फ्लेम पे तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि sooji का जो कच्चा स्मेल है ना वो ना चला जाए। sooji को फ्राई करने में हमें मुश्किल से सात आठ मिनट लगेंगे, लेकिन हमें यहाँ पे ध्यान रखना है कि sooji का कलर चेंज ना हो, इसलिए sooji को लो मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करें। जब sooji में से भुनने की खुशबू आने लगे तब हम इसमें हाफ कप डेसिकेटेड coconut या नारियल का बुरादा डाल देंगे। आप इसकी जगह ताज़ा नारियल का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसको sooji के साथ बिल्कुल स्टार्टिंग में डालें ताकि नारियल भी भून जाए। नारियल के बुरादे को sooji के साथ दो मिनट या, या तब तक भुनेंगे जब तक कि उसका रॉ स्मेल ना चला जाए। आप देख सकते हैं नारियल और sooji भून गए हैं और इनका कलर भी चेंज नहीं हुआ है। बस अब हम इसमें हाफ कप दूध की मलाई डाल देंगे और इसको भी sooji में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मलाई डालने में कंजूसी ना करें क्योंकि हमने इसमें घी बहुत कम डाला है। बस जब मलाई sooji में अच्छे से मिक्स हो जाए तब हम इसमें एक कप चीनी डाल देंगे। यहाँ पे मैंने sooji और चीनी का रेशो इक्वल रखा है। मैंने यहाँ पे वन इस टू वन का रेशो रखा है। आप चाहें तो चीनी थोड़ा कम डाल सकते हैं और आप चाहें तो पाउडर शुगर का भी यूज़ कर सकते हैं। अब चीनी को sooji के साथ तब तक पकाएंगे जब तक कि चीनी गलकर sooji के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। आप देख सकते हैं चीनी अच्छे से गल गई है और sooji के साथ अच्छे से मिक्स हो गई है।
बस अब इसमें वन टीस्पून कुटी हुई इलायची या इलायची पाउडर डाल देंगे। उसको भी sooji में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमने जो ड्राई फ्रूट्स फ्राई करके रखा था उसको भी sooji में मिला देंगे। बस सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और sooji के मिक्सचर को ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब मिक्सर थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तब हम इसके लड्डू बनाएँगे। लड्डू बनाने के लिए नींबू की साइज़ का मिक्सचर हाथ में लें। बस अब मिक्सचर को हाथ से चारों तरफ से दबाते हुए लड्डू का शेप दे देंगे। हमारे sooji के लड्डू बनकर तैयार हैं। इसी तरीके से हम सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लेंगे। जब sooji का मिक्सचर ठंडा हो जाएगा और लड्डू नहीं बन पाएगा तब हम इसमें एक दो चम्मच के करीब दूध मिला देंगे। और इसके फिर से लड्डू बना लेंगे। इसी तरीके से हम अपने सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लेंगे। इन लड्डू को आप एयर टाइट कंटेनर में रख कर एक हफ्ते तक एंजॉय कर सकते हैं। तो इस diwali आप भी बनाएं सुपर इजी sooji नारियल के लड्डू। यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें।